Hello everyone, welcome to my channel. तो हम लोग आगे का पार्ट शुरू करते हैं, जहाँ पर हमें नेक्स्ट मॉर्निंग दिखाया जाता है। युवान किचन पे रहता है और वो उसके लिए यानी कि हान के लिए ब्रेकफास्ट रेडी करना चाहता है, पर उसके माइंड में कुछ और ही चलता रहता है और सोचता है कि ओ नो, हान कितना वर्क करता है, यदि वो इसी तरह टफ वर्क करता रहा तो एक दिन उसके बाल ही झड़ जाएंगे। वैसे भी मैंने सुना है कि सॉफ्टवेयर में जितने भी लोग भी काम करते हैं वो गंजे हो जाते हैं धीरे धीरे। नहीं नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता हान के साथ। और वैसे भी यदि हान के बाल भी नहीं रहेंगे तब भी मैं उसे उतना ही प्यार करूँगा जितना अभी करता हूँ। Of course no matter what, वही तो ट्रू लव है, राइट? और वो ऐसे ही सोचता रहता है। फिर दूसरे से दिखाया जाता है कि हान बेड पे रहता है, उसके बॉडी में बहुत सारे बाइट मार्क्स रहते हैं और फिर तभी उसको आवाज़ आता है, ओ नो, ये क्या हो गया मेरे साथ? और हान को लगता है कि अब अब क्या हो गया, कहीं उसे चोट तो नहीं लग गई है। और वो जल्दी से किचन में चला जाता है, जहाँ पर वो देखता है कि युवान कुछ बनाने के तो ट्राई करता रहता है और वो हेजिटेट होके बोलता है युवान कि वो मैं सोच रहा था कि मैं तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट बना दूँ और मैंने जब एग डाला तो वो ऑयल मेरे हाथों पे छिड़क गया। I am sorry, मैंने तुम्हें डिस्टर्ब कर दिया, राइट? बट हाँ तो यहाँ पर बहुत ही कंसर्न रहता, बोलता है कि क्या तुम्हारे हाथ पे ऑयल आ गया, दिखाओ तुम्हें चोट तो नहीं लग गई? युवान कहते हैं कि नो नो, ऐसा कुछ नहीं। हाँ तो बताओ तुम वैसे मेरे लिए क्या बना रहे थे मेन्यू में? और फिर वो बताने लग जाता है कि फ्राइड एग है, सॉसेज है एंड कैल्प सूप है। तो यहाँ पर वो बोलते हैं हम्म कैल्प सूप, जहाँ तक मुझे पता है लोग यूजुअली मॉर्निंग में मिल्क ड्रिंक करते हैं, पर ये क्यों? <laughs> यहाँ पर इवान बोलता है कि अरे मैं क्या बताऊँ इसको। और फिर बोलता है मैंने सुना है कैल्प सूप होता है ना, वो हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ऑफ कोर्स हम लोग के पास बहुत ही सारे बाल हैं, पर कब ना जाने कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर हान को कुछ समझ नहीं आता है। तो इवान आइडिया आता है उसके माइंड में, बोलता है कि ऑफ कोर्स बताया ना कैल्प सूप बहुत ही अच्छा रहता है हेयर ग्रोथ के लिए। और तो पता है आजकल ना जो यंग जनरेशन है ना उसके बहुत ही लॉस हो रहा है और तुम्हारे फील्ड में तो तुम कुछ ज़्यादा ही हो रहा है। वैसे जिस वर्क में मैं काम करता हूँ उसमें बिल्कुल नहीं होता है। <laughs> मतलब इस तरह से प्रिटेंड करना चाहता है कि उसको बिल्कुल बुरा ना लगे। और फिर लोग ब्रेकफास्ट करने लग जाते हैं, जहाँ पर सब लोग ब्रेकफास्ट तो करते रहते हैं और युवान बार बार हान को टीज करता रहता है पैरों से। यहाँ पर हान बोलता है कि ये बस करो और खाओ, तुम ऐसी हरकतें क्यों कर रहे हैं? नहीं, यहाँ बस युवान का मूड ऑफ हो जाता है, बोलता है कि तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो, तुम मुझ पर अटेंशन ही नहीं दे रहे हो, इसलिए मुझे ऐसी ऐसी हरकतें करना पड़ रहा है। यहाँ पर हान बोलता है ओ गॉड, क्या ये अभी भी अपसेट है? और फिर वो बोलता है कि मैं कैसे तुम्हें अटेंशन दे सकता हूँ, मैं तो अभी खा रहा हूँ, राइट? इवान कहता है कि हाँ तुम तुम इतने सारे डिलीशियस फूड खा रहे हो पर तुम मुझे नहीं देख रहे हो, राइट? क्या मैं डिलीशियस फूड नहीं हूँ? यहाँ पर हान बहुत ही स्मिकी स्माइल करते बोलता है कि हाँ मैं खा तो नहीं पा रहा हूँ, पर पता नहीं क्या क्या हो सकता है। <laughs> यहाँ बस युवान ब्लश करने लग जाता है, बोलता है कि हम्म, मुझे पता है मैं बहुत ही टेस्टी हूँ और इस फूड से तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हूँ, मैं कंपेयर भी नहीं कर सकता, पर मेरे को कोल्ड है ना इसलिए, वरना मैं तुम्हें दिखाता कि मैं कितना डिलीशियस फूड हूँ। जल्दी से जल्दी ये कोल्ड खत्म हो जाए, फिर मैं अपने आप को प्रिपेयर कर लूँगा। फिर वो लोग अपने अपने डेली रूटीन में चले जाते हैं, जहाँ बस युवान रहता है वापस अपने स्कूल में आ जाता है और उसका जो फ्रेंड होता है, जो फॉरेनर फ्रेंड होता है जोइन यूई, उसको कॉल आता है और फिर वो बोलता है कि यार तू कैसा है, क्या हम लोग कहीं मिल सकते हैं? तो यहाँ पर युवान बोलता है कि नहीं नहीं, मैं मैं कहीं बाहर नहीं मिल सकता, स्पेशली ड्रिंक के लिए तो मुझे पूछ रहे हो तो बिल्कुल भी नहीं। यहाँ बस जूही बोलता है कि ऑफ कोर्स मैं उसी के लिए पूछने वाला था, क्या तुम फिर से बीमार पड़ गए? क्यों, क्या हुआ, कहीं हाँ ने तुम्हें कुछ ज़्यादा ही तो तंग नहीं कर दिया? यहाँ पर से बहुत ही ज़्यादा ब्लश हो जाता है और बोलते हैं क्या बात कर रहे हो तुम, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो मैं रूरल एरिया पे गया था कुछ दिन पहले, इसलिए मेरी ऐसी कंडीशंस हुई है। तो फिर वो बात को घुमाना नहीं चाहता रहता, फिर बोलता है कि ठीक है ठीक है, यदि तुम नहीं आना चाहते तो ना आओ। फिर यहाँ पर युवान जो रहता है वो मान जाता है और बोलता है कि ठीक है। और फिर वो एड्रेस देते है, जैसे वो एड्रेस सुनता है वो शॉक हो जाता है, बोलता है क्या तुमने एक जगह भी ढूंढ लिया है यहाँ रुकने के लिए, क्या तुम इतना अफोर्ड कर भी सकते हो? तुम्हें पता है उसका रेंट कितना हाई हो सकता है, बताओ कितना है उसका मन। जैसे ही वो रेंट सुनता है तो उसका मतलब दिमाग हिल जाता है और वहाँ पर जुई बोलता है तुम टेंशन क्यों ले रहे हो, तुम्हें पता है एक वेल्थी यंग मैन मिला है मुझे, वो मुझे स्पॉन्सर कर रहा है, तुम्हें क्या? बोलते क्या तुम किसी लड़के के साथ हो, क्या तुम सच में किसी लड़के के साथ हो? अभी बोलता है कि हाँ, यदि तुम मुझसे बात करना चाहते हो इस बारे में तो तुम्हें मेरे पास ही आना पड़ेगा। फिर वो उसके यहाँ चला जाता है युवान और उसके यहाँ बहुत ही मस्ती करते रहता है। और जो जुई रहता है वो बोलता है कि अच्छा तो तुम बताओ तुम्हारे पार्टनर के साथ तुम कैसे थे, मतलब नाइट में कैसे थे? जैसे ही वो बात सुनता है वो बहुत ही ब्लश कर जाता है और बोलता है क्या बात कर, तुम ऐसी बातें कर भी कैसे सकते हो? जुई बोलता है ऑफकोर्स मैं ये बातें कर सकता हूँ, और एक मेरे शुगर डैडी हैं, वो तो मुझे टच करने देते ही नहीं हैं। हाँ मुझे सपोर्ट ज़रूर करते हैं बट ऐसा वो हमें टच करने नहीं देते। मुझे तो लगता है उसे अच्छा तो वो वुमेन होंगी जो ऐसे शुगर डैडी चाहते होंगे, मुझे नहीं चाहिए ऐसा। पहले तुम बताओ तुम्हारा firstlove कैसे चल रहा है? वो बहुत ही खुश हो जाके बोलता है कि हाँ सब ठीक चल रहा है, हम दोनों अब साथ में आ गए हैं। और यहाँ पर उसका मुंह उतर जाता है बेचारा, वो सोचता है कि हम्म, एक तुम हो जिसकी लव स्टोरी बहुत ही अच्छी जा रही है और एक मेरी शुगर डैडी है, पता नहीं उसको लव स्टोरी सुनने में क्यों इंटरेस्टेड है, स्पेशली तुम्हारी लव स्टोरी में, तुम दोनों की लव स्टोरी आई मीन। वो हर दिन मुझे यही सब पूछते ही रहते हैं एवरी डे, मैं थक चुका हूँ इन सब चीज़ों से। यहाँ पर सिवान को कुछ समझ नहीं आता, बोलते हैं हम्म, पर वो ये सब क्यों सुनना चाहते हैं? यहाँ पर जुई कहते हैं कि पता नहीं, मे बी उसको रिलेट कर पाता होगा, जो उसका पास्ट रहा होगा उसे उसको करेज मिलता होगा, मुझे नहीं पता ये सब क्यों चल-, चलता रहता है ये सब। और फिर दूसरे साइड दिखाया जाता है कि वही बॉय, और मैंने आपको लास्ट पार्ट मतलब कुछ पार्ट में बताया रहा होगा कि ये हान का ब्रदर ही है, और ऑफकोर्स वो हान का ब्रदर ही रहता है, और वो हान से बातें करता रहता है लिफ्ट के पास और बोलता है कि फादर तुमसे मिलना चाहते हैं, तुम्हें पता है ना इस वीकेंड। और दूसरे साइड से हान रिप्लाई करता है कि मैं बहुत ही बिजी हूँ इस हफ्ते, तो मैं बिल्कुल नहीं आ सकता। तो उसका ब्रदर बोलता है कि अच्छा तो तुम उससे मिलने से भी मना कर रहे हो, उन्हें पता चल गया कि तुम्हारा कोई लवर भी है और वो बहुत ही गुस्से में है, ठीक है तो मैं रखता हूँ इस योर डिपेंड। और वो वापस रख के वापस से रूम आ जाता है। वो देखता है कि एक बॉय है जो उसके स्क्रीन पे गेम खेल रहा होता है। वो बहुत ही गुस्से में बोलता है कि हु आर यू, तुम यहाँ क्या क्या रहे हो? और वो बोलता है कि तुम कौन हो वैसे? और यहाँ पर जुई को बोलता है कि हाँ जुई बाहर आओ, ये, ये लड़का कौन है, तुम किसे भी अंदर लेके आ सकते हो। वो वापस आके बोलता है जुई कि जिंची तुम कब आए, तुमने तो कहा नहीं था कि तुम आज नहीं आने वाले हो, तुम सडनली कैसे आ सकते हो। यहाँ पर जिंशी बोलता है अच्छा तो यदि मैं नया रहूँ तो तुम क्या रैंडम पीपल को भी यहाँ पर लेके आ जाओगे ऐसी हरकतें करने के लिए, तुम्हारा करंट स्टेटस कुछ भी नहीं है राइट। यहाँ पर जुई बहुत ही गुस्से में रहता है और बोलता है कि क्या कहा तुमने, रैंडम गाय? बिल्कुल नहीं है, ये कोई रैंडम गाय नहीं है, ये मेरा फ्रेंड है। यहाँ पर जोहान का ब्रदर बहुत ही गुस्से में था, अच्छा तो इसने तुम्हारे शर्ट कैसे पहने हैं, तुम ही बताओ ऐसा कोई कर सकता है क्या? और फिर वो उसको समझाने लग जाता है कि नहीं बेबी ऐसा कुछ भी नहीं है, मतलब तुम्हें पता है जिसकी स्टोरी मैं बताता हूँ ये वही है। और वो बहुत ही लवी डबी हो जाते रहता है, उसके हैंड पे किस करता है, उसके चिक पे किस करता है, बोलता है कि ये मेरे दोस्त है ना, उसकी शर्ट पे कुछ गिर गया था, इसी वजह से मैंने इसे दिया था। और युवान बोलता है कि ओ मुझे यहाँ से निकलना पड़ेगा वरना इस सीन को मेरे माइंड पे रह जाएगा, मुझे अवॉइड करना पड़ेगा। और वो बालकनी में चला जाता है और दूसरी साइड उसको बहुत ही प्यार से समझाता है, बोलता है कि रियली वो वही पर्सन है जिसकी स्टोरी तुम मुझे बताते थे। ऑब्वियसली उसके हान के लाइफ में तो बहुत ही इंटरेस्टिंग रहता है, और हान के साथ कौन है, युवान। तो वो उसके बहुत ही क्लोज जाने की कोशिश करता है और वो फिर बोलता है कि हाँ हाँ ठीक है ठीक है, और एक बात बताओ, क्या तुमने उसे मेरे बारे में तो नहीं बता दिया ना, मेरा नाम तो नहीं बता दिया ना, ये बहुत ही बड़ी मुश्किल हो सकती है। तो यहाँ पर जुई बोलता है बिल्कुल भी नहीं, मैंने तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं बताया, सो डोंट वरी। और वो वापस से जाके युवान से बोलता है कि हेलो लीन युवान, मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सुना है हैंसोई से। और दूसरी साइड में बोलता है कि हेलो, मैंने भी तुम्हारे बारे में जब बहुत सुना है जिन जुई से। तो बोलता है क्या स्टूपिड ने बता के रख दिया। और फिर वो मन में सोचता है क्या बताया होगा आखिर इसने। तभी हांजुई आके बोलता है कि कुछ नहीं, बस मैंने ये बताया कि तुम बहुत ही अच्छे पर्सन हो, पोलाइट पर्सन हो, और कुछ भी नहीं बताया। फिर बोलते कि ओ गॉड थैंक गॉड इसने कुछ नहीं बताया। और फिर लोग में कुछ बातें होती रहती है।
दूसरे साइड सुई कुछ काम करता रहता है। यहाँ पास जो उसका ब्रदर रहता है हान का, वो सब कुछ जानने की कोशिश करता रहता है। बोलता है कि मैंने सुना है हान सोई के बारे में कि तुम्हारा ब्रेकअप हो चुका था तुम्हारे बॉयफ्रेंड के साथ, क्योंकि उसके फादर ने तुम्हें कुछ पैसे दिए थे राइट, कि तुम उसके साथ ना रहो। यहाँ पर शिवान बहुत ही अनकंफर्टेबल फील और वो कहता है कि यदि हांजू ने तुम्हें सब कुछ बता दिया है तो तुम उसे वापस पूछ क्यों रहे हो। पर वो बहुत ही पोलाइट वे में बोलता है कि हाँ, क्या उसके फादर ने सच में ऐसा कर दिया है क्या, और क्या उसे पता है? ये तो बिल्कुल टीवी ड्रामा जैसा लग रहा है कि तुम्हें कुछ मनी ऑफर किया और तुमने उस बच्चे को छीन लिया, मतलब उसे बच्चे से दूर रह गए। यहाँ पर उसको इतना अनकंफर्टेबल फील होता रहता है, पर वो जोई के रिलेशनशिप को ख़राब नहीं करना चाहता। उसको पता है कि जोई कितना रिच है, फिर भी उसके साथ रह रहा है, मतलब उसको फील है, मतलब उसकी फीलिंग है, मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता उसके लिए। और वो बोलता है कि नहीं, उन्होंने मुझे कोई धमकी नहीं दी थी, ये मेरी चॉइस थी कि मैं किसे चूज़ करना चाहता था। और यहाँ पर वो हँसते हुए बोलते हैं क्या तुम्हारी चॉइस, प्लीज़ टेल मी ना, मुझे सब स्टोरी जानना है। दूसरे साइड कुछ टाइम बाद हान उसको लेने के लिए आ जाता है और वो दोनों वापस से अपने घर के लिए निकल जाते हैं। तो आगे का जो पार्ट है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है,
इसलिए आप लोग कंटिन्यू इसको सुनते रहना। तो आज का ये पार्ट यही खत्म होता है। I hope you like this video. Thank you for watching. यदि आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आपको स्टोरी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके बताना। Thank you for watching.